हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल रियल फैक्ट सीपी में आज मैं आप लोगों कुछ अजीबो गरीश साप के बारे में बताऊंगा जो की काफी जादा खतरनाग भी हैं और देखने में काफी जादा सुन्दर भी लगते हैं आप उनको देखने के लिए बहुत ही उत्सुक रहते हैं दोस्तो हमारी प्रत्वी रहस्यों से भरी पड़ी है और यहाँ पे अनेको प्रकार के जन्तों की भरमार है लेकिन दोस्तो इसनेक यानी की साप एक ऐसा जीव है जिसके डर का खौफ बना ही रहता है लोगों में और साप जिग्यासा के विशय भी बने रहते हैं दोस्तो साप जितने ही ज़्यादा खतरनाग होते हैं उतने ही ज़्यादा बिचित्र भी होते हैं और उनकी कई प्रजातिया पाई जाती हैं, सारे साप जहरीले नहीं होते हैं, कुछ बिचित्र और जहरीले सापों के बारे में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तो देर किस बात की है, शुरू करते हैं इस वीडियो को लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप वो वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए दोस्तो पहले नंबर पर बात करते हैं ब्लेक मामबा की ब्लेक मामा का नाम आप लोगोंने जरू सुना होगा या बेहदी खतरनाक साप है या अफ्रीका में पाया जाता है इसका नाम इसके काले माउथ के कारण पड़ा है ब्लेक मामा अपना माउथ जब ओपन करता है तो उसमें ब्लेक रंग अच्छे से आप लोग देख सकते हैं इसकी लंबाई जो होती है वो 2-3 मीटर तक होती है अगर आसान भासा में कहा जाए तो इसकी लंबाई एक आम इनसान से भी ज़्यादा होती है एक आम इनसान की जो लंबाई होती है उससे भी ज़्यादा इससाम की लंबाई होती है इसलिए ये हमारे लिष्ट में सामिल है दूसरे नमबर बात करते हैं इस्पाई ने बुस वाइपर की ये बहुत ही खतरनाक सांप है दोस्तो इसके उपर की खाल बिल्कुल ड्रेगन जैसे होती है ड्रेगन की मुवीज दोस्तो इस सांप ने अगर किसी इंसान को काट लिया तो उसका बचना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्योंकि इस सांप के बिस के कारण इंटरनल ब्लीडिंग शुरू हो जाती है तीसे नमबर पर बात करते हैं एक अनोखे सांप के बारे में जिसे फ्लाइंग इसनेंग के नाम से जानते हैं जी हाँ दोस्तो फ्लाइंग इसनेंग मतलब की उड़ने वाले सांप के नाम से जानते हैं लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा चौ्कानी वाली बात ये है कि ये उड़ नहीं सकते, बल्कि एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर जाने के लिए ये चलांग लगाते हैं. ये साप अपना ज्यादा तरस हमें पेड़ों पर बिताते हैं और एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर जाने के लिए ये पेड़ों से छलांग लगाते हैं चोथे नमबर पर बात करते हैं पेड़ इस्पिटिंग कोबरा की ये भी अफरीका में पाया जाता है और एक बेहदी खतरनाक साप है मुख्य रूप से यह पूर भी अफरीका में पाया जाता है ये काफी तेज होते हैं और ये अपने जहर का इस्तेमाल सिकार को मारने के कड़ी की होल में रहते हैं जब इन्हें किसी भी खत्रे का हैसास होता है तो ये अपने फन को कोबरा के जैसे ही निकाल लेते हैं उसके बाद भी इन्हें लगता है कि खत्रा टला नहीं तब ये जहर की बॉच्छार करते हैं दोस्तों पांचे नमबर पर बात करते हैं कलर का background होता है इस पर blue color की धारिया होती है जो इन्हें इतना अनुखा बनाती है इनकी खुब्सूर्थी की वज़ा से बहुत सारे इसने collector यानी की सापों को इकठा करने वाले जो सापों से लगाव रखते हैं सापों से प्यार करते हैं वो इनको collect करते हैं यह सिर्फ mammals मतलब क की अस्तंधारियों को खाते हैं और कीड़े मकोडों को खाते हैं दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा और इसमें से आपको सबस्क्राइब अच्छा साप कौन सा लगा आप मुझे comment box में जरूर बताईए और वीडियो पसंद आए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब क इडिये